हालो फ्रेंज मैं हूँ अम्रिता आज बनाने चेरे हो मिटेन स्टाइल मेश फ्रूट केक तो चली शुरू कते हैं यहाँ पर टूटी फूटी और थोड़ी ब्लाक केस मिश लेह हो एक चमास मैदा दालते अच्छे से मिश कर ले चाकी हमारा टूटी फूटी केक के नीचे नहीं बठेगा एक कप मैदा लेंगे और डो टेबल स्पोन कस्ट्र पाउडर लेंगे इसे चानी में चान लेंगे और एक बाउल में हाप कप डाही लेंगे चीनी वान थार कप लेंगे आपके मिठास से हिसाब से कामिया ज्यादा लेशते है चीनी एक चमास बेकिन पाउडर और हाप चमास बेकिन सोडा दालके अच्छे से मिश कर ले केक के बेटर बनाने से पहले उबन को प्रिहेट कर ले केक मूल को बटर परपर लगा दे और ओल से ग्रीस कर ले दही में अभी बाक्की के इंकिरेंस दाल दे भेनिला एसेंस और पाइनापुल एसेंस दाल रहे हूँ आपके पास मिश प्रूर्ट एसेंस है तो दाल लेगा तेल वान फोर कप डालकर अच्छे से मिश कर ले थोड़ा नमक दे दे मैडा को डालेंगे एकी साथ नहीं डालेंगे बारी-बारी करके मैडा को डालकर अच्छे से मिश करते जाएंगे बेतर को स्मूर्ट प्रेस बनाना है जैसे की रिबन कंसेस्ट्रांस से होना चाहिए बेतर को डूर डालकर एजस कर ले बेतर में लास्ट में ड्राइफूर्ट मिश कर ले इसे अच्छे से मिश करना है, ओभर मिश नहीं करना है बेतर को प्लाइक वेस्ट दिरेशन में मिश करना है बेतर को इम्मीडियट केक मोल में टांसपर कर ले केक मोल को डो से तीन बार टाप कर ले टाकि एर बेबल निकल जाए केक को अधा गांदा के लिए वाने टी दिग्री पे बेक कर ले आप चाहे तो गढ़े में बेक कर साते हैं मगर थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा केक बेक होने के बार एक क्या प्रेसर धाग दीजी और फंदा मिनिट के लिए थंदा होने के लिए छोड़ दीजी केक को डिमोल कर दीजी पीसेस में कट कर लेंगे केक बहुती सॉप्ट और स्पॉंजी बना है मेरी रेस्पी पसन आई तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब लाइक और सेयर करना न भूले खबए एक और स्पॉंग् झाले